Welcome to CIVILS ONLY. Yearly current affair series का यह फिफ्थ वीडियो है और नेक्स्ट वीडियो में उसके बाद नवंबर 2021 का Current Affairs कंप्लीट हो जाएगा और आप इसकी पीडीएफ उसके बाद जाके डाउनलोड कर सकते हैं जो लिंक दिए हुए हैं। और ये जो प्रश्न आपको प्रोवाइड किए गए हैं, जितने भी क्वेश्चन यहाँ डिस्कस किए गए हैं वो सारे वनडे एग्जाम्स के प्रोस्पेक्टिव से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और <clears throat> आप इसको सुनिए और बार-बार रिवाइज करते रहिए। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, global research on antimicrobial resistance project के अनुसार वैश्विक स्तर पर एंटीबायोटिक खपत दर में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? ऑप्शंस हैं छियालीस प्रतिशत, पचपन प्रतिशत, सोलह प्रतिशत या बीस प्रतिशत। इसका करेक्ट आंसर होगा छियालीस प्रतिशत। के दो दशकों में, पिछले दो दशकों में यानी 2000 से 2018 तक 204 देशों के एक अध्ययन के अनुसार वैश्विक एंटीबायोटिक खपत दर में छियालीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। और जो यह डेटा है, यह data global research on antimicrobial resistance project द्वारा लैंसेट प्लेनेटरी हेल्थ जर्नल में प्रकाशित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने दुआरे राशन योजना की शुरुआत की है? दुआरे यानी कि ration at door step. Options हैं तमिलनाडु, उत्तराखंड, केरल, पश्चिम बंगाल। इसका करेक्ट आंसर होगा पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल सरकार ने हाल ही में दुआरे राशन यानी राशन एट डोर स्टेप योजना की शुरुआत की है और इसके अंतर्गत 10 करोड़ लोगों को हर महीने निश्चित दिन पर उनके घर पर राशन दे दिया जाएगा। काफ़ी अच्छी पहल है ये। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन है, भारत के पहले खाद्य सुरक्षा संग्रहालय फूड सिक्योरिटी म्यूजियम का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? ऑप्शंस हैं तंजावुर, पुणे, मुंबई, नई दिल्ली। इसका करेक्ट आंसर होगा तंजावुर। तंजावुर जो कि तमिलनाडु में है, वहाँ पे हाल ही में केंद्रीय उपभोक्ता मामले खाद्य, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री पीयूष गोयल द्वारा तंजावुर में भारत के पहले खाद्य सुरक्षा संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है और इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई है? भारतीय खाद्य निगम द्वारा की गई है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में राष्ट्रीय रक्षा समर्पण पर्व आयोजित किया गया है? ऑप्शंस हैं मेरठ, नई दिल्ली, जयपुर, झांसी। करेक्ट आंसर होगा इसका झांसी।
आज़ादी का अमृत महोत्सव के एक हिस्से के रूप में राष्ट्रीय रक्षा समर्पण पर्व 17 नवंबर से 19 नवंबर 2021 तक झांसी यूपी में आयोजित किया गया था। आज़ादी का अमृत महोत्सव जो है, इसकी शुरुआत 12 मार्च 2021 को प्रधानमंत्री द्वारा की गई। कहाँ से की गई? अहमदाबाद, साबरमती, अहमदाबाद के साबरमती से की गई थी। और ये जो आज राष्ट्रीय रक्षा समर्पण पर्व है, इस अवसर पर रक्षा मंत्रालय द्वारा कई स्कीम्स की डिक्लेरेशन भी की गई है, जो कि निम्नलिखित हैं। इसमें है सौ नए सैनिक स्कूलों की स्थापना, एनसीसी पूर्व छात्र संघ का शुभारंभ, एनसीसी कैडेटों के लिए सिमुलेशन प्रशिक्षण का राष्ट्रीय कार्यक्रम और एनसीसी सीमा और तटीय योजना आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑडिट दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 10 अक्टूबर, 18 दिसंबर, 16 नवंबर और 27 सितंबर। इसका करेक्ट आंसर होगा 16 नवंबर। हाल ही में भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कैग गिरीश मुर्मू ने प्रथम लेखा परीक्षा दिवस को संबोधित करते हुए कहा कि 16 नवंबर को प्रथम लेखा परीक्षा दिवस के रूप में चुना गया है, क्योंकि इसी दिन 1860 में पहले महालेखा परीक्षक सर एडवर्ड ड्रमंड ने कार्यभार संभाला था और अब से इस दिन को प्रतिवर्ष ऑडिट दिवस के रूप में भी मनाया जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा सिक्स क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने कैसरे हिंद को अपना तितली, राज्य तितली घोषित किया है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके ऑप्शंस हैं केरल, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम। इसका करेक्ट आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। कैसरे हिंद है जिसका वैज्ञानिक नाम है टीनोपाल्पस इंपीरियालिस, जिसका अर्थ होता है भारत का सम्राट, ठीक है। और इस तितली, ये तितली है और इसका पंख जो है 90 से 120 मिलीमीटर का होता है। और यह भारत के छह पूर्वी हिमालयी राज्यों के अलावा कहाँ कहाँ किस किस जगह पाया जाता है? भूटान, नेपाल, लाओस, म्यांमार, दक्षिणी चीन और वियतनाम में। एक ये जो तितली है ये वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची सेकंड के तहत संरक्षित घोषित की गई है और इसकी आयुसीन स्थिति क्या है? निकट संकटग्रस्त है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेवन्थ क्वेश्चन है, थिनागया पुस्तक में शिवाजी की कहानियां लिखी गई हैं, ये कहानियां किस लेखक की कृति हैं? ऑप्शंस हैं बाबा साहेब पुरंदरे, शिवाजी सावंती, रंजीत देसाई, नामदेव ढसाली। इसका करेक्ट आंसर होगा बाबा साहेब पुरंदरे। ये जो बाबा साहब पुरंदरे हैं, इनका हाल ही में दो, पंद्रह नवंबर 2021 को निधन हो गया है। कहाँ पे हुआ? पुणे में। ये पद्म विभूषण से भी सम्मानित थे और इनकी, इन्हीं की कृति है क्या? थीना गया, जिसमें शिवाजी की कहानियाँ हैं। और बाबा साहेब पुरंदरे की प्रसिद्धि मुख्य रूप से शिवाजी महाराज पर किए गए कृतियों की वजह से थी और ये एक प्रसिद्ध इतिहासकार और लेखक भी थे। इन्होंने जनता राजा का निर्देशन भी किया था, जो कि छत्रपति शिवाजी के जीवन पर आधारित एक लोकप्रिय नाटक है, ठीक है। और शिवाजी की, शिवाजी पर लिखी गई उनकी कहानियों को थिनगया नामक पुस्तक में संकलित किया गया है, ये तो बता ही चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा पार्क कहाँ है? ध्यान दीजिएगा, विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा पार्क। ऑप्शंस हैं गुजरात, तमिलनाडु, गोवा, राजस्थान। इसका करेक्ट आंसर होगा राजस्थान। देखिए, भारत के राजस्थान में स्थित जयपुर से लगभग 320 किलोमीटर पश्चिम में ये भदला सोलर पार्क है, जो 14,000 एकड़ में फैला हुआ है। ये विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा पार्क है, जिसकी परिचालन क्षमता कितनी है? 2245 मेगावाट है। बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश के साथ संसदीय मैत्री संघ का गठन किया है? ऑप्शंस हैं श्रीलंका, मालदीव, बांग्लादेश, पाकिस्तान। इसका करेक्ट आंसर होगा श्रीलंका। देखिए, श्रीलंका ने क्या किया था, हाल ही में चीनी उर्वरक की खेप को अस्वीकार कर दिया था। उसके बाद भारत से उर्वरक खरीदने का फैसला किया। उसके बाद भारत श्रीलंका संसदीय मैत्री समूह का गठन किया गया, जिसमें श्रीलंकाई संसद के वरिष्ठ सदस्य शामिल हैं और यह भारत के संबंधों को फिर से जीवंत करने के लिए किया गया है। ठीक है, बीच में थोड़ी सी खटपट आ गई थी भारत और श्रीलंका में, अब यह फिर से उन संबंधों को जीवंत करने के लिए किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉप ट्वेंटी सेवन जलवायु शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ऑप्शंस हैं भारत, दक्षिण कोरिया, मिस्र, चीन। इसका करेक्ट आंसर होगा मिस्र। देखिए, मिस्र जो है 2022 में कॉप ट्वेंटी सेवन संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन की मेजबानी करेगा और कॉप ट्वेंटी सिक्स दो हज़ार इक्कीस जो है इसकी मेजबानी किसके द्वारा की गई थी? यूके द्वारा। और इसका आयोजन कहाँ किया गया था? ग्लासगो, स्कॉटलैंड में। इसके बारे में हमारे पिछले वीडियो में चर्चा भी की गई थी।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अलेवेंथ क्वेश्चन है, आरबीआई की एकीकृत लोकपाल योजना निम्नलिखित में से किसके लिए शुरू की गई है? ऑप्शंस हैं, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। खुदरा निवेशक, निजी बैंक, केवल सहकारी बैंक, सरकार। इसका करेक्ट आंसर होगा खुदरा निवेशक, रिटेल इन्वेस्टर्स। देखिए, आरबीआई ने हाल ही में आरबीआई रिटेल डायरेक्ट स्कीम और reserve bank integrated ombudsman scheme शुरू किया है आरबीआई ने। और इन योजनाओं के शुभारंभ के साथ ही आरबीआई अब खुदरा निवेशकों के लिए सरकारी बॉन्ड भी जारी करेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022 के अंतर्गत भारत की रैंक क्या है? ऑप्शंस हैं पचपनवीं, चौंतीसवीं, पहली या दसवीं। इसका करेक्ट आंसर होगा दसवीं है। देखिए, पहली तो नहीं हो सकती क्योंकि इस जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक जो है उसकी पहली, दूसरी और तीसरी रैंक कोई भी देश नहीं प्राप्त कर पाया है। इसमें जो है पहली रैंक एक तरीके से चौथी रैंक पे डेनमार्क है, जो कि इन सारे देशों में शीर्ष पर है। उसके बाद स्वीडन और नॉर्वे है। और यहाँ आप ग्राफ में देख सकते हैं, इसकी पहली, दूसरी, तीसरी रैंक खाली ही है। ये क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क और न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट के सहयोग से जर्मन वास द्वारा क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स प्रकाशित किया जाता है। यह ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन, नवीकरणीय ऊर्जा, जलवायु नीति आदि सहित चौदह संकेतकों के साथ देशों का विश्लेषण करता है। इसमें भारत की रैंक जो है दसवीं है, जबकि अमेरिका पचपनवें और चीन सैंतीसवें स्थान पर है और साथ में ही भारत जो है जी ट्वेंटी समूह के शीर्ष प्रदर्शन करने वाले देशों में भी शामिल है। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.